Hey guys, this is 10R Footballer, welcome back to our channel. मुझसे कई लोगों ने कमेंट में बताया था कि वो football प्लेयर बनना चाहते हैं, लेकिन उन्हें ना तो फैमिली से सपोर्ट मिलता है, ना ही उनको parents support करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से क्या करें, कैसे अपने parents को, अपनी फैमिली को कन्विंस करें कि आप football प्लेयर बन सके। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। देखिए, वीडियो को एंड तक देखेंगे तभी आपके सारे डाउट क्लियर होंगे, वरना आपके डाउट रह जाएंगे और कमेंट सेक्शन में बड़े-बड़े जो डाउट होते हैं वो क्लियर नहीं हो सकते, वो पॉसिबल नहीं है क्लियर करना। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, एक बार में नहीं आए तो दूसरे बार भी देख लीजिएगा, लेकिन एंड तक देखिएगा तभी आपके डाउट अच्छी तरीके से क्लियर होंगे। तो देखिए, होता क्या है, देखिए किसी के भी parents हो, चाहे किसी के भी हो, वो अपने बच्चे का भविष्य हमेशा ब्राइट ही चाहते हैं कि उसका फ्यूचर हमेशा ब्राइट हो, अच्छा फ्यूचर हो। इसीलिए वो सोचते हैं कि ये पढ़ाई करेगा तो ज़्यादा अच्छी कोई ना कोई नौकरी करेगा तो डेफिनेटली वो अच्छा फ्यूचर रहेगा। ये काफ़ी हद तक मैं मानता हूँ कि हाँ, ये सही बात है, लेकिन ये गलत है कि आ, कई लोग, कई parents होते हैं जो सोचते हैं सिर्फ पढ़ाई के दम पे ही आप कुछ कर सकते हो, स्पोर्ट्स में कुछ नहीं कर सकते। ये बहुत ही ख़राब मेंटेलिटी अपने इंडियन के इंडिया में जो parents की रहती है कि स्पोर्ट्स में कुछ नहीं है, स्पोर्ट्स में कुछ नहीं मिल पाए। है, हर चीज़ है। football में तो डेफिनेटली आप कुछ मेहनत पे ही प्रो लेवल तक, अच्छे लेवल तक football प्लेयर बन सकते हैं। देखिए, क्रिकेट में एक तरीके से मैं मान सकता हूँ कि उसमें बहुत ही टफ कंपटीशन, लेकिन football में इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, तो आपकी थोड़ी मेहनत में ही आपको बहुत ही अच्छे लेवल पे ले जा सकते हैं। देखिए क्या होता है कि आपको क्या करना है, आपको अगर आप स्कूल लेवल पे या कॉलेज लेवल में है तो आपको क्या करना है। देखिए, स्कूल लेवल में है तो आपको अपनी पढ़ाई नहीं छोड़नी है। जी हाँ, पढ़ाई करते रहिए, कंटिन्यूस पढ़ाई करिए। फिर उसके बाद जो पढ़ाई के अलावा जो टाइम मिलता है उसमें स्पोर्ट्स खेलिए। जैसे शाम के हमेशा लगभग हर कोई फ्री रहता है, मैं भी उसी टाइम फ्री रहता था तो मैं शाम को प्रैक्टिस किया करता था, सुबह प्रैक्टिस किया करता था शाम को। तो आपको पढ़ाई अपनी नहीं छोड़नी, पढ़ाई को साथ में लेके आपको स्पोर्ट्स अपना football लेके चलना है। कॉलेज में भी ऐसे ही करना है अगर आप कॉलेज में हैं। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, जो स्कूल और कॉलेज में जो football के टूर्नामेंट होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, जो स्कूल और फुट कॉलेज में football के टूर्नामेंट होते हैं उसमें आपको पार्टिसिपेट करना है। उसके बाद आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट, मतलब बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको देना है इन टूर्नामेंट्स में। जी हाँ, बेस्ट ऑफ द बेस्ट मतलब man of the match performance देनी है कि आप ही मैन ऑफ द मैच बने उस गेम के। तो आपको इनमें पार्टिसिपेट करना, बहुत ही अच्छा खेलना है, तब एक एनवायरनमेंट क्रिएट होगा। होता है ना कि कोई अच्छा खेलता है तो आप लोग दूरी से कहते हैं भाई ये तो बहुत ही अच्छा खेलता है स्पोर्ट्स, बहुत ही अच्छा क्रिकेट खेलता है, बहुत ही अच्छा football खेलता है, कबड्डी खेलता है। तो एक एनवायरनमेंट बनता है कि भाई हाँ इसको लेना चाहिए टीम में। तो एक एनवायरनमेंट बनेगा जब आप यहाँ पे परफॉर्म करेंगे, अच्छा परफॉर्म करेंगे तो उसके बाद आपके जो टीचर हैं, स्पोर्ट्स टीचर हैं, वो आपसे बहुत ही ज़्यादा क्लोजली जुड़ जुड़ेंगे। और फिर उसके अलावा जो ये इन्वायरमेंट है वो धीरे धीरे आपके parents, आपके फैमिली तक जाएगा। अगर आप ट्रॉफी लेके घर जाएंगे तो कभी ना कभी उनका दिल तो पिघलेगा ही कि हाँ भाई ये स्पोर्ट्स में अच्छा कर रहा है, कितनी ट्रॉफीज़ ला रहा है। तो इसका एक तरीके से सोचना चाहिए कि ये स्पोर्ट्स में करियर बना सकता है, football में करियर बना सकता है। तो आप डेफिनेटली यहाँ से चांस बना सकते हैं अपने football प्लेयर बनने के लिए। तो आपको अपने स्कूल या कॉलेज के जो टूर्नामेंट्स होते हैं, जैसे डिविजनल टूर्नामेंट होते हैं, inter school tournament, inter college tournament होते हैं, तो इनमें आपको पार्टिसिपेट करना है। और देखिए आपको हार्ड वर्क करना होगा, क्योंकि देखिए हर चीज़ में पढ़ाई करेंगे उसमें भी हार्ड वर्क की ज़रूरत है, स्पोर्ट्स खेलेंगे उसमें भी हार्ड वर्क, हर चीज़ में हार्ड वर्क है। क्योंकि जो सक्सेस होती है वो हमेशा सेक्रीफाइस मांगती है, डेडिकेशन मांगती है, स्ट्रगल मांगती है। तो ये सब आपको फॉलो करना है। देखिए यही है कि आप अपनी पढ़ाई को छोड़िएगा मत, जब तक आप बहुत ही अच्छे लेवल मतलब आई लीग सेकेंड डिवीज़न या आई लीग में नहीं पहुंच जाते तब तक तो पढ़ाई छोड़िए ही मत, नहीं तो आपको football नहीं खेल पाएंगे, फैमिली support नहीं करेगी। तो पढ़ाई भी लेते चलिए और स्पोर्ट्स भी लेते चलिए, तो सही रहेगा आपके लिए। ऑलराइट गाइस, यही था वीडियो। होप आपको कुछ कुछ चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.